दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 1950 से लेकर 2022 तक जितनी भी फिल्में Bollywood फिल्म इंडस्ट्री में रिलीज हुई है, उनमें से हर साल सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। 1950 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी समाधि। इस फिल्म में अशोक कुमार, नलिनी जयवंत, कुलदीप कौर और मुबारक लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 75 लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ इक्यावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी आवारा। इस फिल्म में राज कपूर, नरगिस, पृथ्वी कपूर और के एन सिंह लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ बावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी आन। इस फिल्म में दिलीप कुमार, नदीरा, निम्मी और प्रेमनाथ मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ तिरपन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी अनारकली। इस फिल्म में प्रदीप कुमार, बीना राय और कुलदीप कौर मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौवन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी नागिन। इस फिल्म में वैजयंती माला, प्रदीप कुमार और जीवन लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ पचपन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी श्री 420। इस फिल्म में राज कपूर, नरगिस और नादिरा मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ छप्पन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी सी I D. इस फिल्म में देव आनंद, वहीदा रहमान, शकीला और जॉनी वॉकर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ सत्तावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मदर इंडिया। इस फिल्म में नरगिस, सुनील दत्त, राजकुमार और राजेंद्र कुमार लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ रुपए की ताबड़तोड़ कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मधुमती। इस फिल्म में दिलीप कुमार, वैजयंती माला, जॉनी वॉकर और जयंत मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ उनसठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी अनाड़ी। इस फिल्म में राज कपूर, नूतन और मोतीलाल मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ साठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मुगले आजम। इस फिल्म में पृथ्वी कपूर, दिलीप कुमार, मधुबाला और अजीत कुमार मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर साढ़े पाँच करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
उन्नीस सौ इकसठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी गंगा जमुना। इस फिल्म में दिलीप कुमार, वैजयंती माला, नसीर खान और अनवर हुसैन मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ बासठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बीस साल बाद। इस फिल्म में विश्वजीत, वहीदा रहमान और मदन पुरी लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ तिरसठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मेरे महबूब। इस फिल्म में राजेंद्र कुमार, साधना, अशोक कुमार और निम्मी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौंसठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी संगम। इस फिल्म में राज कपूर, वैजयंती माला और राजेंद्र कुमार मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ पैंसठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी वक्त। इस फिल्म में राजकुमार, सुनील दत्त, शर्मिला टैगोर और शशि कपूर लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ छियासठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी फूल और पत्थर। इस फिल्म में मीना कुमारी, धर्मेंद्र, जीवन और मदनपुरी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ सड़सठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी उपकार। इस फिल्म में मनोज कुमार, आशा पारेख और प्रेम चोपड़ा लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ अड़सठ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी आंखें। इस फिल्म में धर्मेंद्र, माला सिन्हा, कुमकुम और जीवन लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ उनहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी आराधना। इस फिल्म में राजेश खन्ना, अशोक कुमार, शर्मिला टैगोर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ सत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी जॉनी मेरा नाम। इस फिल्म में देवानंद, हेमा मालिनी, प्राण और प्रेमनाथ मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ इकहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी हाथी मेरा साथी। इस फिल्म में राजेश खन्ना, तनुजा, मदनपुरी और के एन सिंह मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ बहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी सीता और गीता। इस फिल्म में हेमा मालिनी, धर्मेंद्र, संजीव कुमार और प्रतिमा देवी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
उन्नीस सौ तिहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बॉबी। इस फिल्म में ऋषि कपूर, डिम्पल कपाड़िया, प्राण और प्रेम चोपड़ा मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर साढ़े पाँच करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी रोटी कपड़ा और मकान। इस फिल्म में मनोज कुमार, अमिताभ बच्चन, शशि कपूर, जीनत अमन और मौसमी चैटर्जी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पाँच करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ पचहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी शोले। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी और अमजद खान लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पंद्रह करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ छिहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दस नंबरी। इस फिल्म में मनोज कुमार, हेमा मालिनी, प्रेमनाथ और प्राण कुमार मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर साढ़े चार करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ सतहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी अमर अकबर एंथोनी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन, ऋषि कपूर, विनोद खन्ना, परवीन बॉबी, नीतू सिंह और शबाना आजमी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सात करोड़ पच्चीस लाख रुपए की धमाकेदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ अठहत्तर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मुकद्दर का सिकंदर। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन, राखी, विनोद खन्ना और अमजद खान लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आठ करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ उन्यासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी सुहाग। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन, शशि कपूर, परवीन बॉबी और रेखा मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पाँच करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ अस्सी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कुर्बानी। इस फिल्म में विनोद खन्ना, फिरोज खान, जीनत अमन और अमजद खान मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छह करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ इक्यासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी क्रांति। इस फिल्म में मनोज कुमार, दिलीप कुमार, शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दस करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ बिरासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी विधाता। इस फिल्म में दिलीप कुमार, संजय दत्त, पद्मिनी कोल्हापुरी और संजीव कुमार मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ तिरासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कूली। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन, ऋषि कपूर, रति अग्निहोत्री और सोमा आनंद मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर नौ करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई थी।
उन्नीस सौ चौरासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी तोहफा। इस फिल्म में जितेंद्र, श्रीदेवी, जयाप्रदा, कादिर खान मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चार करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ पचासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी राम तेरी गंगा मैली। इस फिल्म में राजीव कपूर, मंदाकिनी, दिव्या राणा और राजा मुराद लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर नौ करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ छियासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कर्मा। इस फिल्म में दिलीप कुमार, अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ और नसीरुद्दीन शाह मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सात करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ सत्तासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी हुकूमत। इस फिल्म में धर्मेंद्र, रति अग्निहोत्री, शम्मी कपूर और प्रेम चोपड़ा मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पाँच करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठासी की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी तेजाब। इस फिल्म में अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित, किरण कुमार और चंकी पांडे मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ उन्यानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी मैंने प्यार किया। इस फिल्म में सलमान खान, भाग्यश्री, मोहनीश बहल और लक्ष्मीकांत बेर्डे मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चौदह करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ नब्बे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दिल। इस फिल्म में आमिर खान, माधुरी दीक्षित और अनुपम खेर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दस करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ इक्यावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी साजन। इस फिल्म में संजय दत्त, सलमान खान और माधुरी दीक्षित मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दस करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उन्नीस सौ बिरानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बेटा। इस फिल्म में अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित, अरुणा ईरानी और अनुपम खेर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तेरह करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ तिरानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी आंखें। इस फिल्म में गोविंदा, चंकी पांडे, कादर खान और शिल्पा शिरोडकर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चौदह करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ चौरानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी हम आपके हैं कौन। इस फिल्म में सलमान खान, माधुरी दीक्षित, मोहनीश बहल और रेणुका रहाणे मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बहत्तर करोड़ छियालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ पंचानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। इस फिल्म में शाहरुख खान, काजोल, अमरीश पुरी और फरीदा जलाल लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तिरपन करोड़ इकतीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
उन्नीस सौ छियानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी राजा हिंदुस्तानी। इस फिल्म में आमिर खान, करिश्मा कपूर और सुरेश ओबरॉय मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तैंतालीस करोड़ चौदह लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ सत्तावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बॉर्डर। इस फिल्म में सनी देओल, सुनील शेट्टी, जैकी श्रॉफ और अक्षय खन्ना मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर उनतालीस करोड़ पैंतालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ अंठावन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कुछ कुछ होता है। इस फिल्म में शाहरुख खान और काजोल लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छियालीस करोड़ छियासी लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी हम साथ साथ है। इस फिल्म में सलमान खान, सैफ अली खान, मोहनीश बहल, करिश्मा कपूर और सोनाली बेंद्रे मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर उनचालीस करोड़ सत्रह लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दो हज़ार की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कहो ना प्यार है। इस फिल्म में ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चौवालीस करोड़ सत्ताईस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दो हज़ार एक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी गदर एक प्रेम कथा। इस फिल्म में सनी देओल, अमीषा पटेल और अमरीश पुरी लीड रोल में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर छिहत्तर करोड़ अट्ठासी लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दो हज़ार दो की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी देवदास। इस फिल्म में शाहरुख खान, ऐश्वर्या राय, माधुरी दीक्षित और जैकी श्रॉफ मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर इकतालीस करोड़ पैंतालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। दो हज़ार तीन की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी कोई मिल गया। इस फिल्म में ऋतिक रोशन, प्रीति जिंटा, रेखा और जॉनी लीवर मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सैंतालीस करोड़ उन्नीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दो हज़ार चार की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी वीर ज़ारा। इस फिल्म में शाहरुख खान, रानी मुखर्जी और प्रीति जिंटा मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर इकतालीस करोड़ छियासी लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दो हज़ार पाँच की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी नो एंट्री। इस फिल्म में सलमान खान, अनिल कपूर, फरदीन खान और बिपाशा बासु मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर चौवालीस करोड़ बहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दो हज़ार छह की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी धूम टू। इस फिल्म में ऋतिक रोशन, अभिषेक बच्चन, उदय चोपड़ा और ऐश्वर्या राय मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर इक्यासी करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दो हज़ार सात की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी ओम शांति ओम। इस फिल्म में शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर उन्यासी करोड़ बयालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
2008 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी गजनी। इस फिल्म में आमिर खान और यासिन मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 114 करोड़ 10 लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2009 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी थ्री इडियट। इस फिल्म में आमिर खान, करीना कपूर, शरमन जोशी, आर माधवन और बोमन ईरानी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 201 करोड़ सैंतीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2010 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दबंग। इस फिल्म में सलमान खान, सोनाक्षी सिन्हा, सोनू सूद और अरबाज खान मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 141 करोड़ 24 लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2011 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बॉडीगार्ड। इस फिल्म में सलमान खान, करीना कपूर और हेजल कीच मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 144 करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2012 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी एक था टाइगर। इस फिल्म में सलमान खान और कैटरीना कैफ मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ अंठावन करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2013 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी धूम थ्री। इस फिल्म में आमिर खान, अभिषेक बच्चन, उदय चोपड़ा और कैटरीना कैफ मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो सौ चौरासी करोड़ सत्ताईस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2014 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी पीके। इस फिल्म में आमिर खान, अनुष्का शर्मा और बोमन ईरानी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 340 करोड़ 80 लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2015 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी बजरंगी भाईजान। इस फिल्म में सलमान खान, करीना कपूर, नवाजुद्दीन सिद्दीकी और हर्षाली मल्होत्रा मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 320 करोड़ चौंतीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई। 2016 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दंगल। इस फिल्म में आमिर खान, सानिया मल्होत्रा, फातिमा सना शेख और साक्षी तंवर मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ सत्तासी करोड़ अड़तीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2017 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी टाइगर जिंदा है। इस फिल्म में सलमान खान, कैटरीना कैफ और परेश रावल मुख्य किरदार में थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ उनचालीस करोड़ सोलह लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2018 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी संजू। इस फिल्म में रणबीर कपूर, सोनम कपूर, विक्की कौशल, अनुष्का शर्मा और परेश रावल मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 342 करोड़ तिरपन लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2019 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी वॉर। इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ, ऋतिक रोशन और वाणी कपूर लीड रोल में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 303 करोड़ 10 लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
2020 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी तानाजी द अनसंग वॉरियर। इस फिल्म में अजय देवगन, सैफ अली खान, काजोल और शरद केलकर मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो सौ अठहत्तर करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। 2021 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी सूर्यवंशी। इस फिल्म में अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, कैटरीना कैफ, अजय देवगन और जैकी श्रॉफ मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ छियानवे करोड़ रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। 2022 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी ब्रह्मास्त्र। इस फिल्म में रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, अमिताभ बच्चन और नागार्जुन अक्किनेनी मुख्य किरदार में नजर आए थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 319 करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई है। तो दोस्तों यही थी 1950 से लेकर 2022 तक जितनी भी फिल्में टॉप पर रही है उन सारी फिल्मों की डिटेल्स और बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस। आपको यही वीडियो कैसा लगा है आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और भी इसी तरह की रोचक और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।